हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online GYAN BY ANAND। तो मेरे उत्तराखंड के प्यारे साथियों, अपने उत्तराखंड के युवा साथियों के आगामी एग्जाम्स के मद्देनजर हिंदी व्याकरण के एक बेहतर टेस्ट सीरीज की शुरुआत हमने इस चैनल के माध्यम से आपके लिए की हुई है। मित्रों, इस सीरीज को डेली फॉलो करें। इस सीरीज के पहले के पार्ट आपको इस वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अपना स्कोर आपको कमेंट सेक्शन में करना नहीं भूलना है, क्योंकि वही आपको बता पाएगा कि आपका हिंदी व्याकरण का जो तैयारी का लेवल है वो कितना है। पहला सवाल, अतिवृष्टि का विलोम शब्द है। तो चार ऑप्शन आपके पास है, बताइए अतिवृष्टि का विलोम शब्द इनमें से क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए है अधिक वृष्टि, ऑप्शन नंबर बी है अनावृष्टि, ऑप्शन नंबर सी है बरसाती नाला, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो अतिवृष्टि का विलोम शब्द होगा अनावृष्टि, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। दूसरा सवाल, लोहे के चने चबाना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो दूसरा सवाल है, लोहे के चने चबाने मुहावरे का अर्थ क्या होता है। ऑप्शन नंबर ए है सफल होना, ऑप्शन नंबर बी है कठिनाई में फंसना, ऑप्शन नंबर सी है अधीनता स्वीकार करना, ऑप्शन नंबर डी है कठिन परिश्रम करना। तो लोहे के चने चबाना मतलब कठिन परिश्रम करना होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। तीसरा है, भूरे बालों सी कतरन में कौन सा अलंकार। तो भूरे बालों की सी कतरन में कौन सा अलंकार है। तो इसमें बताइएगा भूरे बालों की सी में कौन सा अलंकार होगा। ऑप्शन नंबर ए है रूपक, दूसरा है उपमा, ऑप्शन नंबर सी है यमक, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो भूरे बालों की सी कतरन यानी ये इसकी उपमा बता रहे हैं, तो उपमा अलंकार इसमें होगा क्योंकि इससे तुलना कर रहा है नहीं, तो उपमा अलंकार इसमें होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, राम राम कही राम कही, राम राम कही राम, तनु परिहरि रघुवर विरह राउ गयु सुर धाम। तो आपको इसमें रस बताना है कि इसमें कौन सा रस होगा। ऑप्शन नंबर है करुण रस, ऑप्शन नंबर बी है रौद्र रस, ऑप्शन नंबर सी है विभत्स रस और इनमें से कोई नहीं। तो राम राम कही राम कही, तो साथ ही इसमें जो रस होगा हमारा करुण रस होगा, क्योंकि इसके बारे में कह रहा है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा करुण रस का एक सीधे सीधे यहाँ पे मेल दिख रहा है, तो करुण रस का सही उत्तर होगा। अगला सवाल, परबल का विलोम शब्द क्या है। बताइएगा साथियों, परबल का विलोम शब्द क्या होगा। तो परबल का विलोम शब्द ऑप्शन नंबर ए है दुर्बल, ऑप्शन नंबर बी है निर्बल, ऑप्शन नंबर सी है पतला, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो परबल का विलोम शब्द होगा साथियों क्या, निर्बल। ऑप्शन नंबर पांच का बी सही उत्तर होगा। अगला सवाल है, कपास ओटना मुहावरे का अर्थ बताइए। बताइए साथियों, कपास ओटना मुहावरे का अर्थ। ऑप्शन नंबर ए है खेती करना, ऑप्शन नंबर बी है बेकार करना, ऑप्शन नंबर सी है व्यर्थ का कार्य करना, ऑप्शन नंबर डी है इधर उधर भागना। तो कपास ओटना मतलब साथियों समझ गए होंगे आप लोग, व्यर्थ का कार्य करना। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल, माया दीपक नर पतंगे में कौन सा अलंकार है। तो माया दीपक नर पतंगे में कौन सा अलंकार होगा। उपमा पहला ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी है रूपक, ऑप्शन नंबर सी है श्लेष, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है माया दीपक नर पतंगे में कौन सा अलंकार होगा। साथियों इसमें रूपक अलंकार है, ऑप्शन नंबर डी। हिंदी भाषा की कौन सी लिपि है, सभी भाई बंधु हमारे जानते होंगे हिंदी भाषा की जो हमारी लिपि है वो कौन सी है, देवनागरी लिपि, ऑप्शन नंबर डी। दिन का जैसे तुलना दिवस से यहाँ पे की गई है, तो ग्रह की आपको बताना है यहाँ किस ग्रह का जो मेल है वो किससे खाएगा। तो ग्रह का जो मेल खाएगा साथियों हमारे किससे खाएगा, सदन, ऑप्शन नंबर सी। दिन का दिवस से तो ग्रह का सदन से खा रहा है। अगला सवाल, जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता है उसके लिए हम एक शब्द में क्या कहेंगे। जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता है उसे हम एक शब्द में कहेंगे तो क्या कहेंगे, वह साक्षर है, ऑप्शन नंबर बी।
सर्वोदय का संधि विच्छेद कीजिए। तो सर्वोदय का संधि विच्छेद क्या होगा साथियों? ऑप्शन नंबर ए है सर्वधन उदय, दूसरा है सर्वोधन उदय, तीसरा है सर्वोधन दय, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो सर्वोदय का संधि विच्छेद होगा सर्वधन उदय, ऑप्शन नंबर ए। ऐसा का पर्यायवाची है, बताइए साथियों ऐसा का पर्यायवाची इसमें से क्या है? ऑप्शन नंबर ए है दुश्मनी, ऑप्शन नंबर बी है प्यार, ऑप्शन नंबर सी है इच्छा, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो ऐसा का पर्यायवाची इसमें से क्या है? इच्छा, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है तेरहवां, अनुराग का विपरीतार्थक शब्द बताइए। बताइए इसमें से अनुराग का विपरीतार्थक शब्द, तो अनुराग का जो विलोम शब्द होगा इसमें से क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है विराग, ऑप्शन नंबर बी है पराग, ऑप्शन नंबर सी है राग, इनमें से कोई नहीं। तो अनुराग का विलोम शब्द है विराग, ऑप्शन नंबर ए। व्यंजन कितने होते हैं? सही भी भाई बंधु हमें पता होगा कि व्यंजन कितने होते हैं, तैंतीस होते हैं, ऑप्शन नंबर बी। कांति का पर्यायवाची है, तो बताइए साथ इसमें कांति का पर्यायवाची क्या है? ऑप्शन नंबर ए है क्रांति, ऑप्शन नंबर बी है उथल पुथल, ऑप्शन नंबर सी है शोभा, ऑप्शन नंबर डी है कालापन। तो कांति का जो पर्यायवाची है मित्रों वो होगा शोभा, ऑप्शन नंबर सी। अगला है सरस्वती का पर्यायवाची क्या होगा? तो सरस्वती का पर्यायवाची ऑप्शन नंबर ए है वीणा, ऑप्शन नंबर बी है वाणी, ऑप्शन नंबर सी है शारदा, उपयुक्त सभी। तो सरस्वती का पर्यायवाची हमारे वीणा भी है, वाणी भी है, शारदा भी है, तो उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर होना चाहिए। अगला सवाल, द्वंद्व समास का उदाहरण इनमें से क्या है? तो क्या लंबोदर है, नर नारी है, अंधकूप है, शरणागत है? समास का चैप्टर जिसने पढ़ा होगा उसको साफ दिख रहा होगा कि नर और नारी यहाँ पे द्वंद्व समास का उदाहरण है। अगला सवाल, मदन लाल पतलून पहनकर खेलने आया मैं कौन सा विशेषण है? तो मदन लाल पतलून पहनकर खेलने आया मैं, आपको बताना है कौन सा विशेषण है। तो इसमें जो विशेषण होगा मदन, पतलून, लाल और खेलने में से लाल, क्योंकि यहाँ पे जो बताया गया है कि ये वो पतलून कैसी पहनी उसने, लाल रंग की पहनी है, तो इसमें विशेषण कौन है? लाल, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। उन्नीसवां सवाल है, पवन शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। तो पवन शब्द का संधि विच्छेद सबको पता होगा, पोधन अन, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, जल और थल में विचरण करने वाले ए, वाला जो प्राणी है या जल और थल में विचरण करने वाले को हम क्या कहते हैं एक शब्द में? तो जल और थल में विचरण करने वाला जो होता है उसे हम क्या किस नाम से जानते हैं? तो उसे कहते हैं क्या उभयचर, अनुभचर, भय रचित चर या इनमें से कोई नहीं। तो जल और थल में जो विचरण करता है उसे हम उभयचर कहते हैं। अगला है, जो कुछ न जानता हो के लिए एक शब्द बताइए। तो जो कुछ नहीं जानता है उसके लिए हम एक शब्द, यदि आपको कहा जाए कि क्या होगा, अज्ञ option number A, option number B है प्रज्ञ, विज्ञ, ऑप्शन नंबर सी असंज्ञ। तो जो कुछ न जानता हो उसको हम एक शब्द में कहेंगे अज्ञ, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर। बाईसवां है वैश्वानर। तो वैश्वानर किसका पर्यायवाची है? तो वैश्वानर आपको बताना है किसका पर्यायवाची है। वैश्वानर है अग्नि का पर्यायवाची, सभी को पता होगा वैश्वानर किसका पर्यायवाची है, अग्नि का। अब्ज शब्द का अर्थ इनमें से क्या नहीं है? क्या सूर्य नहीं है, क्या चंद्र नहीं है, क्या कपूर है, क्या शंख है? तो अब्ज शब्द का जो पर्यायवाची इन ऑप्शन में से जो नहीं है उसको बताना है। अब्ज शब्द का अर्थ नहीं है सूर्य, चंद्र है, कपूर है, शंख है।
विपरीत विपरीतार्थक शब्दों का कौन सा युग्म सही नहीं है? आर्द्र शुष्क, ठीक है, ये भी आर्द्र का उल्टा शुष्क होता है, धृत का विनीत होता है, ऋतु का वक्र होता है, अभिज्ञ का अनभिज्ञ होता है। ऑप्शन नंबर सी इसमें उत्तर इसके हिसाब से सही है। प्रातः काल का दृश्य उस वन में बहुत ही सुहाना होता था, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है बताइएगा साथियों। इसमें आपको एक वाक्य दे रखा है, इसमें आपको बताना है इस अशुद्धि का प्रकार। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, अविनति संधि संबंधी, पद क्रम संबंधी, ऑप्शन नंबर सी है शब्द चयन संबंधी, अर्थ संबंधी। तो प्रातः काल का दृश्य उस वन में बहुत ही सुहाना होता है मैं पद क्रम संबंधी यहाँ पे त्रुटि है साथियों, पद क्रम यहाँ पे इधर उधर हो रहा है। जैसे प्रातः काल का दृश्य उस वन में, उस वन में प्रातः काल का दृश्य बहुत सुहाना है, इस टाइप के होता तो पदक्रम इसका सही बनता। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं यहाँ पे। मोहन से यह काम संभव नहीं हो सकता, ऑप्शन नंबर ए है। ऑप्शन नंबर बी है कृपया आप पधारने का अनुग्रह करें, ऑप्शन नंबर बी है। ऑप्शन नंबर सी है सीमा गाने का अभ्यास कर रही है। ऑप्शन नंबर डी है भाइयों हम अन्याय सहन नहीं करेंगे। तो शुद्ध वाक्य इसका जो होगा साथियों आपके समझ में आ गया होगा, सीमा गाने का अभ्यास कर रही है, शुद्ध वाक्य है। अगला है कौन सा विशेषण भाववाचक संज्ञा से बना हुआ है? तो बताना आपको कौन सा विशेषण इसमें भाववाचक संज्ञा से बना हुआ है। ऊनी ऑप्शन नंबर ए है, ऑप्शन नंबर बी है घरेलू, ऑप्शन नंबर सी है जंगली और यहाँ पे दयालु। साथियों दया भाव इस टाइप की जो भी है वो भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आती है, तो दयालु यहाँ पे भाववाचक संज्ञा से बना विशेषण है। कौन सी अकर्मक क्रिया यहाँ पे नहीं है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। नंबर वन है हंसना, ऑप्शन नंबर बी है सोना, ऑप्शन नंबर सी है दौड़ना, ऑप्शन नंबर डी है उठना। तो यहाँ पे अकर्मक क्रिया नहीं है, मैं हमारा दौड़ना, ऑप्शन नंबर सी। अगला है कौन सा मुहावरा अर्थ युग्म नहीं है? कौन सा मुहावरा अर्थ युग्म नहीं है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, उसके आगे उसका अर्थ भी आपको दे रखा है, बट यहाँ पे एक का गलत अर्थ निकलेगा तो आपको बताना है। तो गाल बजाना, बढ़ चढ़कर आत्म प्रशंसा करना, दूसरा है दूध का धुला होना, निष्कलंक करना, एक आंख से देखना, भेदभाव करना, मुट्ठी में करना या वशीभूत करना। तो ऑप्शन नंबर डी तो करेक्ट है, गाल बजाना भी बढ़ चढ़कर आत्मसम्मान करना भी सही है, दूध का धुला होना, निष्कलंक होना भी सही है। एक आंख से देखना भेदभाव करना नहीं होता साथियों, एक आंख से देखना मतलब होता है सबको एक समझना, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पे सही उत्तर होगा। अगला सवाल है अन्वेषण शब्द में कौन सी संधि है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। ऑप्शन नंबर ए है गुण स्वर संधि, ऑप्शन नंबर बी है यण स्वर संधि, ऑप्शन नंबर सी है दीर्घ स्वर संधि, ऑप्शन नंबर डी है वृद्धि स्वर संधि। तो अन्वेषण शब्द में साथियों आपको बताना है कौन सी संधि है। तो अन्वेषण शब्द हमारी यण स्वर संधि, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। निम्न में से अशुद्ध वाक्य का चयन आपको करना है। ऑप्शन नंबर ए है वे तो अवश्य ही आएंगे, ऑप्शन नंबर बी है रमा ने पुस्तक और अन्य वस्तुएं खरीदी, ऑप्शन नंबर सी है स्टेशन पर भारी भीड़ लगी थी, ऑप्शन नंबर डी है कला और जीवन का अभिन्न संबंध है। तो इनमें से जो सही उत्तर आपको लग रहा है वह है वे तो अवश्य ही आएंगे, ऑप्शन नंबर ए। अगला है आपको एक लोकाक्ति दे रखी है, इसमें बीच में आपको इस लोकाक्ति को पूर्ण करना है। आए थे डैश डैश भजन को डैश डैश लगे कपास, लोकाक्ति में रिक्त स्थानों पर क्या भरा जाएगा? तो लोकाक्ति का आपको पूर्ण करना है, रिक्त स्थानों में क्या भरे कि हमारी लोकाक्ति पूर्ण हो जाए। तो आए थे हरि भजन ओटने लगे कपास, आपने पढ़ा होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होना चाहिए।
अगला है, जो पद क्रिया की मात्रा या परिणाम बताए वह क्या कहलाते हैं? तो जो पद क्रिया की मात्रा और परिणाम बताए वह कहलाते हैं हमारे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अगला है, विशेषण कभी-कभी पुनरुक्त रूप में भी प्रयुक्त होते हैं। इस प्रकार के प्रयोग से अर्थ में अतिशयता आ जाती है। निम्न में से इसका उदाहरण होगा। तो विशेषण कभी-कभी पुनरुक्त रूप में भी प्रयुक्त होते हैं। इस प्रकार के प्रयोग से अर्थ में अतिशयता आ जाती है। निम्न में से इसमें से उदाहरण आपको चयन करना है। तो ऐसा उदाहरण हमारा ऑप्शन नंबर ए, यहाँ हरे पेड़, हरे भरे पेड़ दिखाई देते हैं। अगला है, शुद्ध वाक्य का आपको चयन करना है। शुद्ध वाक्य चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। कर्मचारियों की रेलवे में गिरफ्तारी हुई, ऑप्शन नंबर ए है। ऑप्शन नंबर बी है, रेलवे ने कई कर्मचारियों की गिरफ्तारी की। ऑप्शन नंबर सी है, रेलवे के कई कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई। तो ऑप्शन नंबर सी, रेलवे के कई कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई में शुद्ध वाक्य है। अगला है, निम्न में मिश्र वाक्य का चयन कीजिए। तो निम्न में मिश्र वाक्य का आपको चयन करना है। चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो मिश्र वाक्य जो इसमें है वो आपको दिख रहा होगा। यदि इस बार वर्षा न हुई तो सारी फसल नष्ट हो जाए, यहाँ पे मिश्र वाक्य का उदाहरण है। तो अगला सवाल है, उद्धरण चिन्ह का आपको पहचान है। उदाहरण चिन्ह इन चार ऑप्शन में से क्या है? तो उद्धरण चिन्ह है मित्रों इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर ए, उद्धरण चिन्ह। इन्वर्टेड कॉमास में हम कभी कभी लिखते हैं ना, उसे हम उद्धरण चिन्ह कहते हैं। अगला है, गंगा नहाना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो गंगा नहाना मतलब बड़ा कार्य पूर्ण करना, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला है, पांव पर शनिचर होना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो पांव पर शनिचर होना मुहावरे का अर्थ होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, एक स्थान पर स्थिर न रहना, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। अगला है, भुज भुजगेश की वैसंगिनी भुजगिनी सी खेती खेती खाती दीह दारू दलन के उपरोक्त में कौन सा अलंकार। यदि आपने अलंकारों के भेद पढ़े हैं, उसका अर्थ समझा है, तो अनुप्रास अलंकार में क्या होता है मित्रों, शब्द की पुनरावृत्ति होती है। भुज भुज में यहाँ पे आप लोग देखा होगा कि आप लोग देख रहे हो कि भुज भुज की पुनरावृत्ति हो रही है, खेती खेती की भी पुनरावृत्ति हो रही है। तो शब्दों की पुनरावृत्ति जहां पर हुई समझो कौन सा अलंकार, अनुप्रास अलंकार। अगला है, रूपक अलंकार का उदाहरण है। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। ऑप्शन ए है तरनी तनुजा तट कमाल तरुवर वह छाए। यहाँ पे तरनी तनुजा तट कमाल, साथ ही यहाँ पे तो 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 की पुनरावृत्ति हो रही है, तो कौन सा अलंकार, अनुप्रास। हमें किसका जानना है, रूपक का। कनक कनक ते सौगुनी मादकता विपाय वो खाए वैरागी जय खाए वैरागी। तो कनक कनक यानी कनक यहाँ पे इसकी भी पुनरावृत्ति हो रही है, तो यहाँ पे कौन सा अलंकार हुआ, कनक कनक ते सौगुनी। साथ ही एक कनक यहाँ पे धतुरे के लिए है, एक कनक सोने के लिए प्रयोग हुआ है, तो यहाँ पे कौन सा अलंकार होगा हमारा, यमक अलंकार। अगला है, सुबरन को ढूंढत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। ऑप्शन नंबर टी वीटी विभुरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नगरी। ऑप्शन नंबर टी में हमारा रूपक अलंकार का उदाहरण है। अगला सवाल, व्यंजन संधि का उदाहरण बताइए। तो व्यंजन संधि, स्वर स्वर संधि एंड विसर्ग संधि आपने पढ़ा होगा। स्वर संधि के बहुत सारे भेद हैं। व्यंजन संधि आपको पता होगा, जहाँ पे व्यंजन आएंगे वहाँ पे व्यंजन संधि होगी। तो किस शब्द में यहाँ पे व्यंजन आ रहे हैं साथियों, दिग गज अवधि और ए और बी दोनों। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल है, शुद्ध शब्द का चयन आपको करना है। ग्यारह अगला सवाल है, शुद्ध शब्द का आपको चयन करना है। स्वास्थ्य भी यहाँ पे शुद्ध तरीके से, परिच्छेद भी, विच्छेद भी, उपरोक्त सभी यहाँ पे शुद्ध शब्द हैं।
अगला है अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अशुद्ध शब्द जो इसमें है साथियों साफ साफ नजर आ रहा है, जगत गुरु यहाँ पे अशुद्ध में लिखा गया है। निम्न में से कौन गुण संधि के उदाहरण है? तो गुण संधि के उदाहरण आपको बताने हैं। ऑप्शन नंबर इसका सही उत्तर है ए और बी दोनों, क्योंकि सुरेंद्र और परमेश्वर परमेश्वर ये दोनों जो है गुण संधि के उदाहरण है। अगला है प्रति प्लस उपकार यह किसका संधि विच्छेद है? तो चार ऑप्शन आपको बताने हैं। प्रति प्लस उपकार किसका संधि विच्छेद होगा? तो प्रति प्लस उपकार होगा हमारा प्रत्युपकार, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। अगला है निम्न में से अरबी शब्द का चयन कीजिए। सबको मालूम है जुर्माना जो है हमारा एक अरबी शब्द है। अग्नि का पर्यायवाची बताइए। तो अग्नि का पर्यायवाची शब्द इसमें से क्या है साथियों? हुतासन। लौकिक का विलोम शब्द है तो लौकिक का विलोम शब्द क्या होगा? अलौकिक। अगला है गजबदन विघ्नेश मूसक वाहन किसके पर्यायवाची है? तो मूसक हमारा किस भगवान का वाहन है ये आप सबको पता होगा, वह है हमारे गणेश भगवान का। बहुव्रीहि समास का उदाहरण इसमें से क्या है? गजानन और गिरधर दोनों जो है यहाँ पे बहुव्रीहि समास के उदाहरण है। आज की सीरीज का अंतिम सवाल, चार मासों का समाहार चौमासा कौन सा समास है? जहां पर भी आपको यहाँ पे अंकों से बताया जाए आपको वहां पे समझ जाना यहाँ पे कौन सा समास होगा, द्विगु समास, ऑप्शन नंबर बी। तो ये हो चुका है आज के हमारे सवाल। कितना आपका स्कोर रहा अपना कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और डेली जोड़ेगा इस सीरीज का आपको एक बेहतर हम हिंदी व्याकरण में बना देंगे ताकि आपकी हिंदी व्याकरण का कोई सा भी सवाल आगामी भर्तियों में ना छूटे। तो पिछली सीरीज आपको देखने इस सीरीज के आपको लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही आप लोग नए हो चैनल पे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बगल में बेल आइकन अवश्य करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। Thank you very much, God bless you all.